हलो फ्रेंड्स कहते हैं तो यह आपका सेट फूर का कॉस्चिन नमर शीख से ठीक है पर चैनल के बार में क्या इंट्रॉड़क्शन दे पहले ही पार्ट में बोल दिया है आपका दूसरा पाठ है सेट फूर का कहता है बारह थारह बीस के चतूर्थ अनुपात का पता लगाए यह आपका 12 हो गया यह 18 यह 20 और यह आपका चत्थुर्थ अनुपात है ठीक है तो आपको पता होगा क्या इसका मल्टिप्लिकेशन इसके बरावर बता है अब आप डारेक्ट विसॉल्ब कर सकते हैं 12 एक्स बरावर 18 इंटू 20 चौटिया चौट दुना तुदहां को और एक्स बरावर 30 ठीक है यह आपका सेट फोर का कोश्चन नमर सेवन है यह कोश्चन बहुत ही इजी है परसेंटेज का है लेकिन सेट में दिया वा था इसलिए हम इसको ले लिए हैं कह रहा है कि 25 में से 21 अंक कि यह स्टूडेंट को हुआ है तो कितना परसेंट प्राफ राव दो भी बेकार कोश्चन है वह फिर भी ले लिया है कि 21 पचीश का कितना परसेंट है यह निकालना यानि 25 साओ 21 चौको 84 आनि 84 परसेंट ठीक है सेट से कोश्चन नमर एट है जो कि फिर से आपका मीन मीडियर मोड का कोश्चन दे है यानि माध्यमादी का और बहुलक से दे दिया है और कह रहा कि आपको इस आखड़ा दे दिया है इस आगड़े का माध्यों निकालना है तो अगर ऐसा कोश्चन रहेगा आप कुछ यही आपका अंसर हो गया है तो आपको इस तरह कोश्चन में करने का जरुवत नहीं है यहाँ पर आप देखें कि डिनॉमिनेटर में कह रहा है कि पांच है यानि कि टोटल पांच भाग है अस्टूडेंट का उसमें से दो भाग किसका है लड़का का यानि कि बचार कितना तो त及 यह अंसर हो घृए है agriculture करते हैं यानि इस पाड का लास्ट कोश्चन हो पालिगान से को इसन दे चैहाई है है क्या है यानि साइड्स नमबर आप साइड्स पुछ रहा है और सम बहुभूज का मतलब हुता है रेगुलर पॉलिगान ठीक है और बाइकोन का फर्मूला था तिन सो साट डिग्री बाइन इस इकवाल टू बाइकोन दस डिग्री दिया हुआ यहाने एक जिरो से एक जिरो कटा इन वराबर 36 यह आप का अंसर हो गया ठीक है दोस्तों तो इसी तरह का अगला पाट देखने के लिए हमार चैनल को लाइक की जिए और सब्सक्राइब की जिए ठटा बाई बाई